दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे दा किलर फिल्म के बजट और बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से जोड़ी कुछ अंसुने फैक्ट के बारे में भी और दोस्तो जानेंगे कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस में हिट हुई थी या भारती आच्रेकर्ड, जाकिर हुसेन, अफ्तार गिल, संजय बत्रा और प्रित्वी जूस सी नजर आये थे। इस फिल्म को हसनेन हाइदराबाद वाला और रक्षा मिस्त्री ने डारेक्ट किया था से प्रूडूस के था मुकेश भर्ट ने और इस फिल्म की काणि महेंद्र लाखन ने लिखी थी और इस फिल्म की डायलोग संजय मासूम ने लिखे थे। इस फिल्म अपने पहले दिन में 99 लाख के कलेक्शन किया था तो अपने पहले हपते में 3 करोड 88 लाख के कलेक्शन किया था अगर वर्ल वेट कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 6 करोड 54 लाख का वर्ल वेट कलेक्शन किया थार फिल्म डिसास्टर साबित हुई थी अ वाजित वाजित ने दिये था इसके लिरिक्स जलिश शेरवानी ने लिखे थे इस फिल्म में कुल पांच गाने थे असके सभी गाने हिट रहे थे पर फिल्म के दो गाने पहला तेरी यादों में अदूसरा ओसनम ये दो गाने सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहे थे जिसे के के अश्रिया गोशालने गाय थे तो चलिए इस फिल्म से तो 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 कुछ फैक्ट से बारे में जानते हैं नमबर एक ये फिल्म सन 2004 में आये हॉलिवूड फिल्म कॉलिट्रेल की हिंदी रिमेक थी नमबर दो इस फिल्म में इमरान हाश्मी ने एक भी किस नहीं किया था नमबर तीन इस फिल्म को दुबाई में बेन कर दिया गया था नमबर चार ये फिल्म इमरान हाश्मी और इर्फान खान की साथ में तीसरी फिल्म थी इससे पहले दोनों ने साथ में फुट पाथ और चॉकलेट फिल्म में भी काम किया था तो दोस्त तो आपको ये फिर्म कैसी लगी थी और आप इस फिर्म को पांच में से कितनी रिटिंग दिना चाहो गए हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा अब वीडियो पसंद आया तो लाइक करें कमेंट करें शियर करें और ऐसी